जब सीलन से खराब है जब पहले इसकी पप्डी को अच्छे से निकाल दो उसके बाद इसमें डैम्परूप लगाने के बाद फिर इसमें बॉल पुटी किया जाए उपर से पानी नहीं कि कोंगा इसके चांप अच्छे साथ ऊपर से पाई आ रहा होगा पाइप में फाइप में ही कुछ घमी होगा इसके यह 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 अजय है किस तरीके से पहले इसको निकालने के बाद इसमें तारवरस भी लगाना है, ठीक है ना, जितना निकलता निकालता है, ऐसे, और देखो, लापरवाई नहीं करनी है, जितनी भी धीले हैं ना, गुरार में ये फेंट ये प्लास्टर निकल जा रहा है, इसको अच्छे से निकालना है पहले, उसके बाद तारवरस लगाना है, उसके बाद डैम प्रूप करना, डैम प्रूप करने के बाद फिर इसमें बॉल पुट्टी करेंगे, जितना निगलता है, निकाल दो, उसके बाद डैम प्रूप लगाएंगे, देखो, देखो, सीलन तो है, उसके लिए हम बनाने कर रहे हैं, लेकिन जिसने पहले बाद इसमें पेंट का काम किया है ना उसने भी बनमाची करेंगे, अगर इस पेंट को थोड़ा सेंडिक पेपर से अच्छे से निकाल देता है, इस पेंट को उसके बाद पानी से तराई करता है, फिर पुट्टी करता है, ऐसा हरत नहीं करता है, ठीकिना, जब भी डेंट करता है, इसी तरीकी से अच्छे से पहले आप निकाल देता है, ठीकिना, उसके बाद डेंट करेंगे, और ध्यान रखो, जब भी आपको अगर जैसे पुरानी दिवार है बेखार है, इसमें ऐसे ही पेंट कर दिया होगा, कभी उसके बाद देखो इसमें ब पुटी करो, ठीकिना, इस तरीके से होना चीए, कम से कम, या तो ऐसा हलका हो, तब पुटी करो, ठीकिना, तराही करो, जब पेंट कुपरी करोगे, तो देखो निकल दाता है, कम जोर दाता है, मज़ूद है, इस तरीके से पहले साफ कर दो, तो हम इसको पहले अच्छे से स कर दो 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 कर प्लाज से ही प्लाज से प्लाज से कि अप्रौब बालोग। अपार बहा है झाल टो झाल जितना निकलता है निकाल दो इसके बाद डैम प्रूप लगाए जाएगा उसके पाद इसमें जाल पुक्ति किया रहेगा जितना निकलता है निकाल दो अब इसमें पाने निए शूप दिया है अब बिवार खराब हो जाए शीलन से तो इसमार्ट केर हइड्रो लगाने से पहले इसको तारवरुस से पहले साफ कर लेते हैं ठीक ना चलो और बरस से जाड़ लेते हैं देखे डेम प्रूप लगाने से पहले अच्छे से इसमें तारवरस लगा देते हैं इस तरीखे से लगाना है इस पत्ति लगाने के बाद फिर डेम प्रूप लगाने से पहले इस तरीगे से तारवरस लगाने से पहले इस से क्या होगा देखे पता लगे हैं यहां पर भी देखे दिला है स्टारवरस लगाने से देख कितना फाइदा है अगर कहीं धिला होगा न दिवार के पपड़ी तो वो पथा लगाता है इसलिए डेम्प्रूब लगाने से पहले अच्छे से पहले स्टारवरस लगाने इसलिए डेम्प्रूब करने से पहले इस काटिंग को अच्छे से साफ करने है अगया ओ आप इस काटिंग को साफ करने दिवार को भी देखो जहाँ पर आपको अगरouch लगाना हो कि दिवार और इस काटिंग अच्छे से साफ करने इस कि जब आप पत्ति लगाते हो तारवरस लगाते हो है चुट जुटा रेत के कण आए अगर आप अच्छे से साफ सफाई करके डैम रूप नहीं लगाऊँगे तो आपका डैम रूप खाब हो जाएगा क्योंकि बार बार आप डबे में बरस इसमें लगाऊगी बरस डबो गें तो क्या होगा डैम प्रूप खाब करती है इस तरीफे से आपने साफ करिया आप इसमें डेंग रूप लगा सकते हों कि पूर दो कि आप कि हम आप कि आप जो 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 जलाजे। इसके बात ऐसे परस से इसको साफ जरू करें नेटो डेम्स क्रूप को भी आप करें इस तरीके से साफ करके तभी कर जाए जबतार परस लग जाए आपको इसकाटिंग साफ करना है आपको इसकाटिंग जरूर साफ करना है देवार पर भी बरस लगना है और इसकाटिंग पर भी लगना है और देवार साफ करना बहुत जरूर जरूर जाए जरूरूर जरूर जरूर जरूरूर होगे साब सभाई यह नीची की गंती की बात में ठादेंगे देखें डेम्प्रूप के डिपे को हमने खोल लिया है ठीक ना इधे होगा इधे होगा इधे एक खाली टेपलों चाली टेगा क्योंकि देखो पूरे मेटरियल कंदर अगर आप बुरस डाल के दिवार में लगाओगे ना तो जो दिवार में हलका पुलका जो रेत होता है ना वो भी इस पूरे मेटरियल में लग जाएगा लगवाग हम इसमें आधा लीटर ले लेते हैं और देखें आधा लीटर में हम 100 एमल इसमें पानी भी मिला देगे क्योंकि थोड़ा पतला अंते के बाद एक को डॉर लगा दो जब शूँजा अच्छे से लेकिन एक दुम काड़ा काड़ा ना लगाए हमने पहले से ही एक लीटर में 100 एमल पानी मिला दिया था आप चाहो तो आधा लीटर में 100 एमल पानी मिला सकते हो ठीक ना क्योंकि बरस चलना चाहिए ठीक में 100 एमल मिलाया था लेकिन बहुत गाड़ा है कितना ठीक है अब हमने इसमें लगा के देखाते हैं देखो जहां जहां खरार है अब वहां वहां कर दो हमने इसको अच्छे से साफ कर लिया अब आप इसमें लगा तो कहीं पर भी हो अब पुटी करने से पहले या रिपेर क इस तरीके से अगर आप कर दोगे ना तो क्या होगा दोबार फिर आशानि से निकले तो इस में लगेगा फिर वहां आपको दिखाने से लिए देखो योगि ऊपर कहीं टूटा होता तो जहां हम नहीं लगाता है कि सीलन नहीं होगी तो तो आपको बढ़ा ब़ुत दिक्कत कपड़े से साफ कर देती है कि कपड़ा रहो कपड़े से हाथ के हाथ साफ कर दो अभी सूखने के बाद एकदम लॉक हो जाएगा अभी देखो शूख गया है इसमें और नहीं लगाएंगे इसमें रिपेर कर देगा यहां है थोड़ा सा इसमें लगादे रहा है तक दोबारा कभी आसानी से शिलन ना आए ठीक है अ हम थोड़ा सा यहां पर है इस तरीक से आपको लगाना होता है देखो अमने थोड़ा सा इसमें पाने मिलाा है आदा लीटर में तो यह आराम से लग गया आपको अगर दो बार लगाना है तो तीन चाल घंटे के बाद एक बार और लगा देना और कहें रहें बस इसी दिवार में है सबसे ज़्यादा अच्छे से हमने जब पती लगाया तारवरस लगा दिया इसको एक बार लगा देंगे अच्छा रह गया क्योंकि अब सिलन है नहीं सूख गया है और यह बदमाशी करीए पेंटर में देखो जो नीचे का जो ऊबर खावर सर्फेस ज़रूर है इसको थोड़ा सा और सेंडिंग करना चाहिए था तब जाके बाल पुट्टी करना चाहिए यह दो बाल पुट्टी करके ही पेंट किया था ना तिस पेंट को थोड़ा करेंगे उसके बार क्वेंट करेंगे तो वो सारा खेल होता है पैसे काम है जैसा मालिक प्रसा देता है वैसा ही काम होता है अच्छे से अब इसको आज डेंप रूब लगा के छोड़ देंगे इसमें कल करेंगे रिपेर तो इसके छेदों में अच्छे से भार जाना चाहिए अच्छे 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 लागाना चाहिए तो बरस चनना भी तो चाहिए अगर थोड़ा सा पानी डालने से आसामी से जब कितने प्यार से लग जा रहा है तो यह जो नीचे आ जाता है ना इसको हाथ के हाथ साथ करना चाहिए थोड़ा से यहां और लगा देते तैकि इस चेज में भर जाए अच्छे से अच्छे कि देखो हम चाहते हैं तो ऐसे खोड़ करके थोड़ा सा पानी से तराई करके इसमें बॉल पुक्टी प्योपी मिक्स करके कर देते लेकिन क्या होता वो कुछ दिन के बार ने चाहिए जाता ठीक है ना लेकिन यह डैम प्रूप लगाने से यह थोड़ा ठीका रहेगा अगर इसमें पानी आएगा दोबारा तो निकलेगा तो ज़रूर लेकिन निकलने में बहुत इसको कठिनाई होगा क्योंकि डैम देखो पॉने 600 रुपए लिटर है 575 रुपए एक लिटर कोई दिक्करत नहीं काम अच्छा नहीं चाहिए अगर आपको जरूरत है कि थोड़ा और लगाएंगे जैसे एक बार सुख जाए तब आप एक बार और इसमें लगा सकते हैं अब इसके बाहर के देवार को भी कर देते हैं और जैसे कि यह कहीं कहीं कूटा लेता है जैसे हैं यह तो पानी लगाएंगे थोड़ा और रिपेर करेंगे और जाएगा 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 जवर्दस्त हो गया ना आप चाहो तो एक बार और लगा कई बार आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि डॉक्टर फिक्सिट का बाटर पूरूपिंग करने के लिए कौन सा केमिकल सबसे बहतरीन है अगर आपका मकान पुराना है आप बाटर पूरूपिंग करवाना चाहते हैं तो इसके लिए यह वाला बहुत बहतरीन है पीडी क्रीट यू आर पी देखिए 301 डॉक्टर फिक्सिट का है लेटेक्स फॉर रिपेरिंग एंड बाटर पूरूपिंग यह पेंटरों के लिए बहुत अच्छा होता है पेंटर लोग अगर बाटर पूरूपिंग करना चाहते हैं तो इसका यूज करें सब यह 200 ml का है तो एक लीटर का है और यह देखिए यह है LW प्लस कि आप यह 200 ml का है 200 ml का 50 किलो सेमेंट में आप मिला सकते हैं यह पेंटर लोग के किसी काम का नहीं है देखिए यहां पर लिखा हुआ है ना लिक्वीड वाटर पूरूपिंग कंपाउंड फॉर प्लास्टर एंड कंक्रीट तोनिक फॉर सिमेंट इसमें लिखा भी है इसलिए आप लोग ध्यान रखें जो पुराना घर होता है ना उसमें यूर्पी इस्तिमाल करें सबसे ज् कैसे अभी तो हम करेंगे आपको बताएंगे लेकिन ध्यान रहे इसको यूज करें यह जब प्लास्टर बगरा करते हैं ना मिस्त्री लोग उनकी लिए बढ़िया है यह जैसे आपको ही प्लास्टर करवाना है आप इससे पहले बाटर प्रूरूपिंग कर दीजिए और प्लास्टर अपरम एक बार बाटर करेंगे प्लास्टर बेस्का युजिए ऑगे है और इसको अच्छे शे ने क्रूपिंगाई जब यह प्योपी और पॉल्बुट्टी अच्छे से मिक्स हो जाए फिर इसको पानी से निलाओ थोड़ा थोड़ा पानी डालो और अराम से पेश्ट के जैसे बनाओ ठीक है पहले बना लेते हैं इसके बाद बताएं कि देखें जब रिपेरिंग के लिए बॉल पुट्टी और प्योपी बनाएं कहीं सीलन हो तो इसको ठोड़ा सा डालें ज्यादा भी ना डालें इतना भी ना ज्यादा डालें कि घिसाई करें तो वह कटें नहीं ठीक है इसलिए हिसाब से थोड़ा सा डालें चलिए अब करके दिखाते हैं इस तरी के साथ को बनाना रहा है पत्ती से भी लगा सकते हैं और गरवारा से लिए जब एक बार रिपेर सुख जाए तो एक बार और इसमें रिपेर कर सकते हैं इससे क्या वकत दो बार करने से एक दाप स्मूथ होगा कर दो करने चार पार गर एक बार्वारा करते हैं घरज होगा करना से भी लग एक दो पिया पार ऐ कर दो एक दो कर दो झाल झाल दुबारा जब करेंगे ना स्मूथ हो जाएगा हलका नमी है ना कोई बात नहीं है आप एक बार और कर देंगे क्योंकि ये बहुत मंदूत हो चुगा है ते बार और कर देंगे तब पिलिश हो देंगे झाल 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 कर दो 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 दो करamento दो देखो बहुत बड़ा टूटा हो ना तो पहले एक बाद लगा के छोड़ दो उसके बाद फिर एक बाद पहलो भाद लुटा हो ना तो तो सकते हैं तो सकते हैं कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर सुब जाएगा कर दो फॉश्ट वाइलेट्ट ज्यादा नहीं डालना है हाऊ कि अगर यह होता है मुशन तो इतना नहीं हो जाए अगर यह होता है मुशन तो इतना नहीं होता है अगर है मुशन तो तो आशा पाने और डालेते हैं ज़ा अगर आजी नहीं डालेंगे ने पतला ना होते हैं बीच अगर देखते हैं कैसे बना है हिए है है इपार पिडियू है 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 पुरा भझाय का तो देखा ने है जब दिवार करने से फेले ठोड़ासा अलग से बचा करेंगो। कि एक किलो डिस्टंपर में ज्यादा मोटा चाहिए तो 500 ml पानी मिला है ज्यादा पतला चाहिए तो 700 ml तक पानी मिला सकते हो कि एक किलो डिस्टंपर में पान्सों से लेकर साथ सो एवन तक एक किलो डिस्टंपर में मिला सकते है अच्याद में बहुत मोटा है बाद में पानी मिलाया जा सकते है चक क्षक कर लिजी एक वाद टेंसर उसके बाद दो लगा दीजी इस तो जिये इसको यह जा है 95% गॉल्ड पुट्टी लेंगे 5% प्योपी डाल देंगे इससे क्या होगा जल्दी सेट हो जाएगा इससे ज्यादा नहीं डालेंगे अच्छा पन लाओ प्योपी और बॉल पुट्टी अच्छा से मिक्स हो जाए फिर इसको पानी से निलाओ थोड़ा थोड़ा पानी डालो और अराम से पेश्ट के जैसा बनाओ रिपेरिंग के लिए बॉल पुट्टी और प्योपी बनाए कहीं सीलन हो तो इसको थोड़ा सा डाले जाए हिसाब से थोड़ा सा डालगा चलिए अब करके दिखाते इस तरीके साथ को बनाना है पत्ती से भी लगा करके दिखाना है पत्ती से थोड़ा है झाल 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 यहां पर जोइन दता ना वहां पर इस तरीके से घिसना होता है और ऐसी स्मूथ करना है और जब भिश जाये तब आप इसमें प्रैमल कर सकते हैं यहां जादा आप यहां पर आपके आपके लादा खें़ अजो प्रची विलेट आप सिली में लगागे रिखते हैं आप सिली में लगागे रिखते हैं आप सिली में लगागे रिखते हैं आप इस तरहा दीजी होगागे रिखते हैं जबाद आखे, जब कि ए ऐ झाम।, इस पी जादे जा दो जबादा, जबादा, जबादा. झाम झाता है कि आपने जाए कि ये मैं कि अशय को कि आपके। कि आपक बैच्ट नए ने आपके। कि ये कि अकर गुख करें डासे तब एक अधोड़। झाल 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 झाल